Hi guys, this is doctor Marwa.
और मैं हूं डॉक्टर Sparsh Gupta. इस वीडियो में दोस्तों हम जानकारी प्राप्त करेंगे एक नई प्रकार की एंटीबॉडी मिक्सचर की, जिसको भारत के अंदर अप्रूवल दिया गया है COVID 19 की infection के लिए। ये Antibody Cocktail बनी हुई है दोस्तों Casirivimab और Imdevimab नाम की दवाइयों से। इस कॉकटेल को सबसे पहले भूतपूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के इलाज के लिए इस्तेमाल किया गया था। अब समझने की कोशिश करते हैं कि ये दवाई कैसे काम करती है। यदि हम अपने शरीर को एक घर की तरह समझें और वायरस को एक चोर की तरह समझें, तो जो चोर आपके शरीर के अंदर प्रवेश करने की कोशिश करेगा दोस्तों, वो या तो दरवाजे से आएगा या फिर वो खिड़की से आएगा। इसी प्रकार से वायरस के ऊपर दो अलग प्रकार के मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनको यूज़ करके वायरस आपके शरीर के अंदर प्रवेश करता है। ये जो दोनों दवाई हैं Casirivimab और Imdevimab, इनको आप एक इलेक्ट्रॉनिक ताले की तरह समझ सकते हैं। एक ताले को आपने दरवाजे पे लगा दिया और दूसरे ताले को आपने खिड़की के ऊपर लगा दिया। जब आपने दोनों ही जगह से अपने घर को सिक्योर कर लिया, यानी कि अपने शरीर को सिक्योर कर लिया, तो वायरस आपके शरीर में प्रवेश नहीं कर पाएगा।
एक बहुत ही कॉमन सवाल जो पूछा जा रहा है वो है कि किन पेशेंट्स को ये Antibody Cocktail दिया जाएगा। तो देखिए, कोई भी ऐसा एडल्ट पेशेंट जिसको COVID 19 है और वो माइल्ड कैटेगरी का disease है, he will be a candidate for getting this injections. अब क्योंकि थर्ड वेव में हो सकता है कि बच्चों में भी ये disease देखने को मिले और ज्यादा फ्रिक्वेंसी में मिले, इसलिए इस दवाई को इवन 12 साल से ज्यादा बच्चों के लिए भी ऑथराइज किया गया है, प्रोवाइडेड उनका वेट 40 केजी से ऊपर हो। मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूंगा कि माइल्ड COVID 19 के ऐसे पेशेंट्स जिनको हाई रिस्क कैटेगराइज किया जाता है, जो कि मैं आगे वाली स्लाइड्स में आपको बताऊंगा, वो उन्हीं को ये इंजेक्शन दिया जाना है, हर किसी को नहीं देना है, सिर्फ हाई रिस्क केसेस में। तो आगे मैं आपको बताता हूं कौन-कौन से वो हाई रिस्क पेशेंट्स होंगे।
अब समझने की कोशिश करते हैं कौन ऐसे लोग हैं जिनको ये एंटीबॉडी मिक्सचर नहीं दिया जा सकता। देखिए, सबसे पहले वो लोग जिनको COVID 19 की infection है और ऐसे लोग जिनको ज़्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है। दूसरा, ऐसे पेशेंट्स जिनको मैकेनिकली इंट्यूबेट किया गया है या मैकेनिकल वेंटिलेशन की आवश्यकता है, उनको भी हम ये एंटीबॉडी मिक्सचर नहीं दे सकते हैं। तीसरा, ऐसे पेशेंट्स जिनको लंबे समय से किसी भी प्रकार की श्वास की समस्या, जिसको हम नाम देते हैं क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी disease है, और जिनको हाई ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, इन तीन कैटेगरीज के लोगों को ये Antibody Cocktail नहीं दी जा सकती है।
हाई रिस्क पेशेंट्स में देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो पेशेंट आता है वो है जिनको मोटापा है, ओबेसिटी है। अब ओबेसिटी हम कैसे मेजर करते हैं, तो उसके लिए एक पैरामीटर होता है जिसका नाम होता है बॉडी मास इंडेक्स। इसका फॉर्मूला होता है पेशेंट का जो वेट है वो हम लेते हैं किलोग्राम्स में, हाइट लेते हैं मीटर में, हाइट का स्क्वायर कर देते हैं, weight divided by square of height से बॉडी मास इंडेक्स निकलता है।
जिन लोगों में बॉडी मास इंडेक्स 35 से ऊपर हो, जैसे कि former US president president Trump, उनको ओबेसिटी डेफिनेटली प्रेजेंट थी तो उनको ये इंजेक्शन लगाए गए थे। सेकेंड, ऐसे पेशेंट्स जिनको एलिवेटेड ब्लड शुगर रहता है, मतलब डायबिटीज मेलाइटस के पेशेंट्स में वैसे भी ये इंजेक्शन की जरूरत पड़ेगी। अगर किसी पर्सन की किडनी में डैमेज है, उसको सीकेडी मतलब क्रॉनिक किडनी डिजीज प्रेजेंट है, उसका यूरिया क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है, तो इनको हम हाई रिस्क पेशेंट्स कैटेगराइज करते हैं। अगर किसी पेशेंट की उम्र 65 ईयर से ज्यादा है, और फिर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 55 से ज्यादा है, तो बहुत सारे लोगों की क्वेरी होती है कि सर आपने एक बार 65 बोला, एक बार 55 बोला, तो मेरा पॉइंट ध्यान से सुनिएगा, 55 साल से ऊपर अगर साथ में किसी को हाइपरटेंशन है या उसके हार्ट की कॉर्नरी आर्टरीज में ब्लॉकेज प्रेजेंट है, जिसे हम कॉर्नरी आर्टरी डिजीज बोलते हैं, या वो सीओपीडी का पेशेंट है, तो उनको ये इंजेक्शंस लगाए जाएंगे। 65 के ऊपर अगर जो कुछ मैंने आपको बताया डायबिटीज मेलाइटस या कॉर्नरी आर्टरी डिजीज नहीं भी है, फिर भी ये कैंडिडेट्स रहेंगे इस Antibody Cocktail को रिसीव करने की, ताकि हम प्रिवेंट कर सकें माइल्ड से डिटरिएशन इनटू सिवियर।
अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि ये दवाइयाँ कैसे दी जाएंगी। दवाइयों को देने के दो तरीके होते हैं दोस्तों, या तो ये दवाइयाँ सीधा आपकी कोशिकाएं यानी कि इंट्रावीनसली दी जा सकती हैं, या फिर इन दवाइयों को सबक्यूटेनियसली भी दिया जा सकता है, जहाँ पे ये दवाइयाँ शरीर में पेट के ऊपर और थाई रीजन के अंदर चार अलग-अलग प्रकार के साइट्स पे दी जाएंगी।
अगला सवाल दोस्तों जो हमसे पूछा जा रहा है वो है कि जिस पर्सन को Casirivimab Imdevimab के इंजेक्शंस लगे हैं, क्या उस पर्सन को प्रिकॉशंस कंटिन्यू करने हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल, prevention is always better than cure. तो जो बेसिक प्रिवेंशन या प्रिकॉशनरी मेजर्स आपको बताए जाते हैं वो in spite of this injections use करने हैं। क्यों यूज करने हैं? Because अभी पर्सन पीसीआर नेगेटिव नहीं हुआ है। इस इंजेक्शन को लगने का मतलब ये नहीं है कि पेशेंट ठीक हो गया है, ये सिर्फ पेशेंट के वर्सनिंग को प्रिवेंट करता है। तो जो स्टैंडर्ड प्रिवेंटिव मेजर्स हैं जैसे कि सेल्फ आइसोलेशन, अभी सेल्फ आइसोलेशन गवर्नमेंट गाइडलाइंस के हिसाब से 10 डेज फ्रॉम सिम्टम ऑनसेट, जब से पहला सिम्टम आया उससे लेके 10वें दिन तक पेशेंट को आइसोलेट में, आइसोलेशन में रहना है। इसके सिवा मास्क को लगाए रखना है और जो आइटम्स जैसे कि मान लीजिए बाथ लेने के लिए जो टॉवल है या बेडशीट है या फिर जो भी रूटीन आइटम्स ये पेशेंट यूज कर रहा है वो बाकी घर के मेंबर्स उसको यूज नहीं करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली रेस्पिरेटरी सिक्रीशंस के थ्रू ये इन्फेक्शन स्प्रेड कर सकता है। तो रूटीन प्रिकॉशंस को कंटिन्यू करना है ताकि हम स्प्रेड टू अनदर पर्सन को रोक सकें और इस इंजेक्शन का प्राइमरी एम भी पूरा हो जाए साइमल्टेनियसली कि पर्सन डिटरिएट ना करे, उसे ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ना पड़े।
तो हम उम्मीद करते हैं कि जितने भी पेशेंट्स हमारे भारत देश के अंदर जिनको COVID-19 की इन्फेक्शन है, उनको इस दवाई के माध्यम से हम माइल्ड से सिवियर डिजीज़ के प्रोग्रेशन में जाने में रोक पाएंगे। और क्योंकि जैसा कि आपको डॉक्टर साहब ने पहले समझाया कि ये दवाई ना सिर्फ एडल्ट्स में दी जा सकती है बल्कि ये बच्चों में भी दी जा सकती है, तो हम उम्मीद करेंगे कि ये दवाई जो है वो हमारे डिफेंस के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। आगे भी हम आपके साथ ऐसे ही COVID-19 के संबंध में लेटेस्ट अपडेट्स लेकर आते रहेंगे। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और जानते रहिए सबसे अपडेटेड, सबसे सही जानकारी COVID-19 के संबंध में। हमारी ओर से बहुत-बहुत शुभकामनाएं।